इस Video में हम Class 9 Maths की प्रश्न बैंक 2022 के चैप्टर नंबर 13 के क्वेश्चन नंबर 25, 26 और 27 को सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 है, उस गोले का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या निम्न है। यहाँ पर हमें चार त्रिज्याएं अलग-अलग दी गई हैं, तो हमें गोले का आयतन ज्ञात करना है। तो पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। हमें यहाँ पर त्रिज्या r बराबर दी गई है 7 सेंटीमीटर, तब गोले का आयतन फॉर्मूला होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब। तो यहाँ पर मान रख देंगे चार बटे तीन, पाई का मान बाईस बटे सात, आर क्यूब मतलब सात का तीन बार गुणा, तो एक सात से एक सात कट जाएगा। बाईस का गुणा चार में करेंगे तो आएगा अट्ठासी बटे तीन गुणा सात का गुणा सात से करेंगे तो आएगा उनचास। अब उनचास का गुणा अट्ठासी से करेंगे तो आएगा तैतालीस बारह, भाग देंगे तीन से तो आएगा चौदह सौ सैंतीस दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर क्यूब। ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब इसी तरह से सेकंड क्वेश्चन की त्रिज्या हमें दी गई है जीरो दशमलव छह तीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पर लिख लेते हैं आर बराबर जीरो दशमलव छह तीन सेंटीमीटर। तब गोले का आयतन फॉर्मूला है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, तो यहाँ पर मान रख देंगे चार बटे तीन, पाई का मान बाईस बटे सात, आर क्यूब का मतलब जीरो दशमलव छह तीन का तीन बार गुणा। अब यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो नीचे सौ आ जाएगा। अब इसको काट देंगे तो सात नाम तिरसठ, तो यहाँ पर नौ आएगा। अब तीन से काट देंगे तो तीन त्रिकाई नौ। अब चार का गुणा बाईस से करेंगे तो आएगा अठासी गुणा, यहाँ पर बचेगा तीन गुणा, यहाँ पर जीरो दशमलव तिरसठ का गुणा जीरो दशमलव तिरसठ से करेंगे तो आएगा जीरो दशमलव तीन नौ छह नौ और यहाँ बटे में अभी सौ है। अब तीन का गुणा अठासी से करेंगे तो तीन अट्ठे चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस और दो छब्बीस, यहाँ पर सौ है तो सौ के दो जीरो है यहाँ पर, तो दो अंक के बाद दशमलव लगा देंगे इसमें और यहाँ पर आ जाएगा जीरो दशमलव तीन नौ छह नौ। अब इसका गुणा कर लेंगे। गुणा करने पर केवल हम दशमलव के दो अंक तक का मान लिखेंगे यहाँ पर एक दशमलव जीरो चार सेंटीमीटर क्यूब। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन हमें दिया गया है, इसमें त्रिज्या है आर बराबर 28 सेंटीमीटर।
तो यहाँ पर कर लेते हैं आर बराबर 28 सेंटीमीटर, तब गोले का आयतन चार बटे तीन पाई आर क्यूब। तो यहाँ पर चार बटे तीन पाई का मान बाईस बटे सात, आर क्यूब मतलब अट्ठाईस का तीन बार गुणा। तो अब इसको कट करेंगे, सात चौको अट्ठाईस, अब बाईस का गुणा चार में करेंगे तो अट्ठासी बटे तीन गुणा, अब चार अट्ठाईस और अट्ठाईस का गुणा करेंगे तो आएगा इकतीस छत्तीस। अब अट्ठासी को तीन से भाग देंगे तो आएगा उनतीस दशमलव तीन तीन। इसका गुणा करना है इकतीस छत्तीस से, इसका गुणा करने पे आएगा नौ सौ उन्नीस नवासी दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर क्यूब। ये आंसर हो जाएगा। अब इसी तरह से चौथा क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पर r बराबर है जीरो दशमलव दो एक सेंटीमीटर, तब गोले का आयतन, फॉर्मूला है चार बटे तीन पाई आर क्यूब. तो यहाँ पर चार बटे तीन पाई का मान बाईस बटे सात, आर क्यूब मतलब जीरो दशमलव दो एक का तीन बार गुणा। अब यहाँ से भाग देते हैं, देखिए सात से भाग देंगे तो जीरो दशमलव जीरो तीन आएगा, सात त्रिक इक्कीस, यहाँ पर इक्कीस के पहले यहाँ पर दशमलव लगा है मतलब दो अंक हैं, तो यहाँ पर भी हमें दो अंक रखने होंगे, ठीक है। अब यहाँ तीन से भाग दे देंगे तो जीरो दशमलव जीरो एक आ जाएगा। बाईस का गुणा चार से करेंगे तो अट्ठासी गुणा जीरो दशमलव जीरो एक, और यहाँ पर इक्कीस है तो देखिए इक्कीस का गुणा इक्कीस से करेंगे चार सौ इकतालीस। अब चार अंकों के बाद दशमलव लगा है यहाँ पर, तो चार अंक यहाँ भी होने चाहिए, तो एक दो तीन, चौथा हम जीरो बढ़ा देंगे तो ये आ गया। अब अट्ठासी का गुणा जीरो दशमलव जीरो एक से करेंगे तो आएगा अट्ठासी, एक से किया, अब दो अंकों के बाद दशमलव है तो यहाँ पे लगा दिया। अब जीरो दशमलव जीरो चार चार एक, अब इसका गुणा करेंगे तो गुणा करने पे आएगा जीरो दशमलव जीरो तीन आठ सेंटीमीटर क्यूब। और भी आगे आएगा, दशमलव के दो या तीन अंकों तक हम लिख सकते हैं। तो इस तरह से ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 है, धातु की एक गेंद का व्यास 4.2 सेंटीमीटर है, यदि इस धातु का घनत्व तो 8.9 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब है तो गेंद का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर एक धातु की गेंद दी गई है जिसका व्यास हमें 4.2 सेंटीमीटर दिया गया है, तो हम यहाँ पर इसकी त्रिज्या निकाल लेंगे। व्यास का आधा होती है त्रिज्या, तो यहाँ पर हम त्रिज्या निकाल लेंगे।
चार दशमलव दो बटे दो भाग देंगे तो दो दूनी चार दशमलव दो एकम दो, तो ये आ गई त्रिज्या दो दशमलव एक सेंटीमीटर। अब हमें गेंद का द्रव्यमान ज्ञात करना है तो एक फॉर्मूला होता है घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। तो अगर हमें यहाँ पर गेंद का द्रव्यमान ज्ञात करना है तो द्रव्यमान का फॉर्मूला बनेगा घनत्व गुणा आयतन। तो घनत्व तो हमें दिया गया है, हमें आयतन निकालना पड़ेगा। तो इस गेंद का हम आयतन निकाल लेंगे। गेंद के आयतन का फॉर्मूला होगा चार बटे तीन पाई आर क्यूब. मान रखते हैं चार बटे तीन, पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान दो दशमलव एक, दो दशमलव एक और दो दशमलव एक। यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो एक जीरो आएगा, यहाँ पर भी दस और यहाँ पर भी दस। अब यहाँ दशमलव हटने से इक्कीस बन गया, तो ये सात त्रिक इक्कीस और ये तीन से तीन कट गया। अब यहाँ पर बाईस का गुणा चार से करेंगे तो आएगा अट्ठासी, इक्कीस का गुणा इक्कीस से करेंगे आएगा चार सौ इकतालीस बटे एक हजार। अब चार सौ इकतालीस का गुणा अट्ठासी से करेंगे तो आएगा अड़तीस आठ सौ आठ, भाग देंगे एक हजार से तो यहाँ पर आ जाएगा तीन अंकों के बाद दशमलव, तो एक दो तीन, यहाँ दशमलव लगा देंगे तो ये आ गया अड़तीस दशमलव आठ जीरो आठ सेंटीमीटर क्यूब। ये हो गया इस गेंद का आयतन। अब हमें निकालना है गेंद का द्रव्यमान, तो वो क्या हो जाएगा, आयतन गुणा घनत्व। तो आयतन है यहाँ पर अड़तीस दशमलव आठ जीरो आठ और घनत्व दिया गया है हमको आठ दशमलव नौ ग्राम। तो अब इसका गुणा करेंगे तो गुणा करने पे आएगा तीन सौ पैंतालीस तीन नौ एक दो। अब यहाँ पर एक दो तीन चार अंकों के बाद दशमलव है तो एक दो तीन चार अंकों के बाद यहाँ पर भी दशमलव लगा देंगे। अब दशमलव के बाद दो अंकों तक का हम आंसर ले लेते हैं, तीन सौ पैंतालीस दशमलव तीन नौ ग्राम। ये है इस गेंद का द्रव्यमान। तो I hope कि ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 है, चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई है। चंद्रमा का आयतन पृथ्वी के आयतन की कौन सी भिन्न है? यहाँ पर हमें चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई दिया गया है, तो हम यहाँ पर मान लेंगे, माना जो पृथ्वी का व्यास है, व्यास को डी से डिनोट करते हैं, तो हमने मान लिया कि पृथ्वी का व्यास डी है। अगर पृथ्वी का व्यास डी है तो पृथ्वी की जो त्रिज्या होगी वो क्या हो जाएगी, व्यास का आधा होती है, यानी डी बाई टू हो जाएगी। ठीक है, अब प्रश्नानुसार कहा गया है कि चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई है। तो देख लेते हैं कि चंद्रमा का व्यास क्या होगा। पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई यानी कि डी बाई फोर हो जाएगा। तब चंद्रमा की त्रिज्या कितनी हो जाएगी? चंद्रमा का व्यास है डी बाई फोर, तो व्यास का आधा होता है, तो यहां पर आ जाएगा डी बाई एट। अब हमें यहाँ पर चंद्रमा का आयतन पृथ्वी के आयतन की कौन सी भिन्न है ये ज्ञात करना है। तो इसके लिए हम चंद्रमा का आयतन और पृथ्वी का आयतन इन दोनों का अनुपात निकालेंगे। तो यहाँ पर निकाल लेते हैं चंद्रमा का आयतन बटे पृथ्वी का आयतन। अब देखिए चंद्रमा और पृथ्वी दोनों ही गोलाकार होते हैं, मतलब हम यहाँ पर गोले का आयतन लगाएंगे। तो गोले का आयतन चंद्रमा के अकॉर्डिंग तो देखिए चार बटे तीन पाई आर, तो यहाँ पर चंद्रमा की जो त्रिज्या है वो है डी बाई एट, तो आर क्यूब था तो डी बाई एट का क्यूब हो जाएगा। इसी तरह से पृथ्वी का आयतन भी हो जाएगा चार बटे तीन पाई आर क्यूब, तो यहाँ पर इसकी जो त्रिज्या है वो है डी बाई टू, तो इसका क्यूब हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे चार बटे तीन, चार बटे तीन कट गया, पाई से पाई कट गया, यहाँ पर क्या बचेगा डी बाई एट का क्यूब अपॉन में बचेगा डी बाई टू का क्यूब। तो अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, डी बाई एट के क्यूब को तो ऐसे ही लिख देंगे डी बाई एट का क्यूब, और ये जो भाग में नीचे हर में दिया गया है इसको उल्टा करके लिख देंगे। ठीक है, तो ये दो बटे डी हो जाएगा और इसकी पावर में थ्री चढ़ जाएगा। ये बात समझ में आ गई होगी आपको। अब देखिए डी का क्यूब, इसको ब्रैकेट खोल देते हैं तो डी का क्यूब हो गया और यहाँ पर भी एट का क्यूब हो गया। इसी तरह से यहाँ टू का क्यूब हो गया और यहाँ पर भी डी का क्यूब हो गया, तो क्यूब से क्यूब कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बचेगा, ऊपर बचेगा दो का क्यूब और नीचे बचेगा आठ का क्यूब। तो देखिए दो का क्यूब इसका मतलब है दो गुणा दो गुणा दो, और आठ का क्यूब इसका मतलब है आठ का तीन बार गुणा, दो दूनी चार दूनी आठ, मतलब ये दो पूरे एक आठ से कट गए। तो यहाँ पर कितना बचा, एक बटे आठ का गुणा आठ से करेंगे तो आएगा चौसठ। तो ये आया चंद्रमा का आयतन बटे पृथ्वी का आयतन। यहां पर मैं लिख देती हूँ इसके बराबर वाला भाग।
चंद्रमा का आयतन बटे पृथ्वी का आयतन। तो देखिए यहां से हम अगर पृथ्वी का आयतन इस तरफ ले आते हैं तो ये क्या हो जाएगा, एक बटे चौसठ गुणा पृथ्वी का आयतन बराबर यहां पर आ जाएगा चंद्रमा का आयतन। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि चंद्रमा का आयतन पृथ्वी के आयतन का कौन सा भिन्न है, तो ये चंद्रमा का आयतन पृथ्वी के आयतन का एक बटे चौसठ भाग है। यही हमारा आंसर हो जाएगा। हम यहाँ पर लिख देंगे, अतः चंद्रमा का आयतन पृथ्वी के आयतन का एक बटे चौसठ भाग है। तो इस तरह से इस एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हुए। आई होप कि आपको समझ में आ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपके लाइक करने से ही मुझे पता चलता है कि आपको क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए हैं। और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको प्रश्न बैंक के आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.